नमस्कार, मैं राणा कुमार सिंह Kv studio के खास कार्यक्रम कहता बेगूसराय बढ़ता बेगूसराय में आज उपस्थित हूँ मक्का अनुसंधान केंद्र कुसमौत बेगूसराय में। मेरे यहाँ आने का एक उद्देश्य है, हमारे बीच कई पदाधिकारी हैं कृषि विभाग के, इंजीनियर भी हैं। हम उन लोगों से जानेंगे कि मक्के की खेती किस प्रकार की जाए ताकि किसानों को अधिक से अधिक लाभ हो। हम जानेंगे बेगूसराय, जहां पर उन्नीस में तत्कालीन कृषि मंत्री, केंद्रीय कृषि मंत्री चतुरानंद मिश्र के द्वारा जो यह मक्का अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया था, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था। हम यहाँ के पदाधिकारी लोगों से जानेंगे कि किसान को हम लोग एक अलग की पढ़ाई दे देते हैं, ऐसे खेती करना चाहिए, लेकिन क्या मक्का अनुसंधान केंद्र आने पर उन्हें प्रैक्टिकली जानकारी मिल पाएगी? बेगूसराय के किसान को ही नहीं, पूरे बिहार के किसान को, जहां से इस अनुसंधान केंद्र के द्वारा मक्के की बीज उपलब्ध कराई जाती है, तो यहाँ पर मुख्य रूप से कौन-कौन सी वैरायटी हैं। यहाँ आने का एक उद्देश्य मात्र है कि इन लोगों से जो मेरी बातचीत होगी आप तक पहुँचे और आप भी बेगूसराय के प्रगतिशील किसान के रूप में अपनी पहचान बनाएं, उच्च स्तर से मक्के की खेती करें और आस पड़ोस के जितने भी किसान पारंपरिक कृषि कर रहे हैं, पारंपरिक खेती कर रहे हैं, उन्हें वैज्ञानिक तरीके से मक्के की खेती के लिए प्रेरित करें। हमारे साथ मक्का अनुसंधान केंद्र के पदाधिकारी हैं। हम सबसे पहले इनका नाम जानेंगे और पद जानेंगे कि ये किस पद पर यहाँ हैं। सर, सबसे पहले Kv studio के हमारे कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है।
सर्वप्रथम सभी श्रोताओं को, दर्शकगणों को मेरा नमस्कार, प्रणाम। मैं इस केंद्र के बारे में थोड़ा सा बता दूं। यह क्षेत्रीय मक्का अनुसंधान एवं बीज उत्पादन केंद्र, इसकी स्थापना 4 मई उन्नीस सौ सत्तानवे को की गई थी। इसका ये मेन कैंपस है, फार्म है, और इसका एक छोटा कैंपस जो ऑफिस है वो विष्णुपुर बेगूसराय शहर में है। ये फार्म का इसका पूरा एरिया लगभग सत्तानवे दशमलव तीन एकड़ का है और इसमें मुख्यतः यहाँ जो कार्य हो रहा है, पिछले लगभग आठ नौ साल से बड़े स्तर पर कार्य किया जा रहा है, अनुसंधान कार्य हो रहा है। इसमें हमारा जो उद्देश्य इस केंद्र का है कि जो पूर्वी भारत है उसके प्रदेशों जैसे बिहार, उड़ीसा, पश्चिमी बंगाल, झारखंड, इन क्षेत्रों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए मक्का का अनुसंधान कार्य करना है और साथ ही साथ उच्च गुणवत्ता का प्रजनक बीज तैयार करना है, जिससे कि हाइब्रिड बीज तैयार किया जाता है जो कॉमर्शियली किसानों के खेतों पर आगे जाके उगाया जाता है। तो सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं कि इस केंद्र पर पिछले लगभग आठ नौ साल से बहुत बड़े स्तर पर जो रबी मौसम में मक्का का अनुसंधान कार्य है, आप सभी जानते हैं कि बिहार में रबी की जो मक्का है एक बहुत मुख्य फसल है। तो हमारे मुख्यालय द्वारा भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान द्वारा विशेष रूप से इस क्षेत्र को फोकस किया जा रहा है और हमारे जो भी अनुसंधान कार्य हैं वर्ष भर के रबी मौसम के सभी अनुसंधान कार्य हमारे इसी केंद्र पर किए जाते हैं। हमारे जो मुख्यालय है वहाँ के जो पादप प्रजनक वैज्ञानिक हैं, प्लांट ब्रीडर्स हैं, वो सभी अपने अनुसंधान कार्य रबी मौसम में आके यहाँ पर करते हैं। मैं अभी अपने टीम से अवगत करा दूँ, हमारे ये डॉक्टर चिकप्पा हैं जो दिल्ली के से आए हैं, हमारे दिल्ली के यूनिट से हैं, और डॉक्टर प्रदीप जी हैं जो हमारे मुख्यालय लुधियाना से आए हुए हैं। इसी प्रकार हमारे कुछ अन्य जो वैज्ञानिक हैं अभी यहाँ पे बुआई के समय अपने एक्सपेरिमेंट लगाने के लिए आए थे और वो धीरे धीरे अभी गए हैं। इसी प्रकार वो तीन समय पर यहाँ आते हैं, बुआई के समय पर, और जब यहाँ एक हमारा पॉलिनेशन की क्रिया होती है, रिसर्च उसमें होता है, एक्टिविटी होती है, उस समय आते हैं और हार्वेस्टिंग के टाइम पे आते हैं। तो इस केंद्र का जो अभी एक्टिविटीज़ हैं उसको थोड़ा सा मैं संक्षेप में बता दूं। इस केंद्र द्वारा मक्का के उसमें जितना भी वैरायटी हम यहाँ टेस्टिंग कर रहे हैं, डेवलपिंग कर रहे हैं, उनका विकास हो किया जा रहा है। इस क्षेत्र की आवश्यकता ध्यान में रखते, जैसे कि यहाँ पे कोल्ड टॉलरेंस की वैरायटी चाहिए या गर्मियों में हमें अधिक बारिश होती है यहाँ पे तो उसको सहन करने की वैरायटियाँ चाहिए, तो उसी दिशा में हमारा कार्य चल रहा है। और गत कुछ वर्षों में हमारे अनुसंधान केंद्र द्वारा लगभग आठ से नौ वैरायटियों का विकास किया गया है। बिहार प्रदेश के लिए भी दो नए हाइब्रिड्स का डेवलपमेंट किया गया है, जो उनमें से एक डी एम आर एच तेरह सौ एक है जो अभी तीन साल पहले उसका विकास रिलीज़ किया गया था, और गत वर्ष ही बिहार के लिए एक और उन्नत हाइब्रिड संकर मक्का का विकास किया गया है डी एम आर एच तेरह सौ आठ, जिसका अब बड़े पैमाने पर ब्रीडर सीड का उत्पादन किया जा रहा है। और ये ब्रीडर सीड जो हमारी सीड प्रोडक्शन एजेंसीज हैं, जैसे कि N S C national seed corporation है, बी आर बी एन है बिहार राज्य का, उनके साथ मिलकर, और इसके अलावा वेस्ट बंगाल जो मुख्यतः अब एक नए बीज उत्पादन के क्षेत्र में एक हब के रूप में उभर रहा है, वहाँ की कुछ एजेंसियाँ जो हमारे यहाँ से ब्रीडर सीड लेके जा रही हैं और उसका आगे विस्तृत रूप से उत्पादन बीज का किया रहा है, जो वहाँ से पैदा होकर फिर पूरे देश के किसानों को और बिहार के किसानों को सबको दिया जाएगा। इसके साथ साथ ही यहाँ पे कुछ दूसरे जो आ, मक्का में जैसे पॉपकॉर्न है, उसका भी हमारे अनुसंधान द्वारा केंद्र द्वारा दो हाइब्रिड्स का विकास किया गया है, बेबी कॉर्न का भी विकास किया गया है, और सभी जो मक्का में जितने भी विकल्प हैं उन सभी पे ध्यान करके उनका विकास किया जा रहा है। इसके अलावा इस केंद्र द्वारा मक्का में तो हम बीज उत्पादन कर ही रहे हैं, लगभग हमारा प्रतिवर्ष चालीस क्विंटल से लेके और सत्तर क्विंटल के बीच में ब्रीडर सीड, क्योंकि ब्रीडर सीड को प्रोडक्शन करना बहुत ही टिपिकल होता है, बड़ी टेक्निकल नॉलेज उसमें चाहिए मेज के लिए, और उसका उत्पादन किया जा रहा है, जिससे हज़ारों क्विंटल का बीज जो है आगे चल के किसानों को मिल पाता है।
इसके साथ साथ ही हम रबी मौसम में, क्योंकि इस फार्म पे हमारा एक मक्का के बीज उत्पादन करने में है एक आइसोलेशन डिस्टेंस की आवश्यकता पड़ती है, तो बीच में हमारा जो फील्ड खाली रहता था उसमें हम उन्नत किस्म के गेहूं की प्रजातियों का बीज उत्पादन कर रहे हैं। गत वर्ष ही हमने आधार बीज के रूप में चार प्रजातियों का बीज उत्पादन किया है, जिसका हमने सप्लाई यहाँ बिहार राज्य बीज निगम को अभी दिया है और वो बीज आगे जाके आधार बीज जाके किसानों के खेतों पे उत्पादों के सर्टिफाइड प्रमाणित बीज के रूप में किसानों को फिर आगे मिलेगा। इसी के साथ हम जो खरीफ मौसम है, खरीफ मौसम में हाँ मेज़ का यहाँ उत्पादन थोड़ा कम है, उसी को ध्यान में रखते हुए इस केंद्र ने 2012 में शुरुआत की थी कि यहाँ के किसानों को एक अच्छा विकल्प दिया जाए, क्योंकि यहाँ लोग रबी में भी मक्का लगाते थे, गर्मी में भी मक्का लगाते थे। उससे क्या हो रहा था कि हमारी जो मिट्टी की संरचना उसमें एक विकार आ रहा था, तो हमने किसानों के एक विकल्प पे तुम्हें एक सोयाबीन का विकल्प दिया। यहाँ पे 2012 में बेगूसराय जिला में केवल 224 हेक्टेयर में मात्र में सोयाबीन का उत्पादन होता था, जो पिछले साल बढ़कर लगभग अड़तीस हज़ार हेक्टेयर तक पहुंच चुका है। और इस केंद्र ने यहाँ इस सोयाबीन के बीज उत्पादन के उसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है पॉपुलराइज करने में। लगभग हमारा दो साल पहले तक 300 क्विंटल तक का हम यहाँ सीड प्रोडक्शन करके फार्मर्स को दे रहे थे, लेकिन अभी हमारा एक और टारगेट आ गया कि हमारा जो रिसर्च का अनुसंधान का दायरा वो बढ़ाया गया है, जिसकी वजह से हमने कुछ मैक्सिमम एरिया हमने रिसर्च के उसमें लिया है। तो उसके साथ फिर भी हमारा प्रयास ये रहे कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम किसानों को बीज उत्पादन करके दे पाएँ वो हम दे पा रहे हैं। इसके अलावा इस केंद्र द्वारा किसानों को मक्का से संबंधित प्रशिक्षण दिया जाता है। आपको ज्ञात होगा कि अभी दो साल पहले एक बहुत बड़ा कीट जो मक्का के उसमें नुकसान पहुंचाने पूरे देश में उसने तबाही मचाई, वो आया था। और 2018 में इसी केंद्र द्वारा हमारे द्वारा ही सर्वप्रथम बिहार में उसकी पता लगाया गया था कि यहाँ बिहार में वो पहुँच चुका है और तुरंत ही हमने पूरे राज्य सरकार को, विश्वविद्यालयों को उससे अवगत कराया और उनको अलर्ट कर दिया कि भाई इसकी रोकथाम तुरंत की जानी है। और उसके लिए हमारे मुख्यालय द्वारा भी बड़े पैमाने पर लिटरेचर दिया गया, ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराया गया, किसानों को प्रशिक्षण दिया गया, जिसके फलस्वरूप बिहार राज्य में बहुत बड़े पैमाने पर उसकी क्षति नहीं हो पाई। ये केवल बिहार राज्य या सारी सरकारी मशीनरी की एक तत्परता थी, एक जागरूकता थी, जिसके कारण किसानों को जागरूक किया गया और एक बड़े नुकसान से बचाया गया। इसके साथ साथ ही हम जो नए हाइब्रिड आते हैं बिहार प्रदेश के लिए, उनका एक डिमोन्स्ट्रेशन हम यहाँ लगाते हैं। लगभग हर वर्ष हम 50 से 60 जो हाइब्रिड हैं, नई वैरायटीज हैं, उनका एक प्रदर्शन यहाँ पे करते हैं और किसानों को ला के मार्च के महीने में किसानों को बुला बुला कर यहाँ हम कहते हैं कि भी आप खुद यहाँ देखिए, वो कौन सा भी आपको हाइब्रिड अच्छा लगता है उसका पूरा उनको बताया जाता है, उसके बारे में बताया जाता है। तो किसान खुद आके यहाँ जानकारी लेते हैं कि उसका कितना दूरी पे लगाना है, कितना उसका हाइट होता है, कितना लंबाई है, भुट्टा कैसा, किसान खुद उससे अवगत होता है और उसके बारे में पूरी जानकारी उनको दी जाती है। जी।
सर, हम देख रहे हैं यहाँ कई ये प्लास्टिक के खंभे लगाए हुए हैं। अक्सर कोई भी बाहरी लोग आएगा तो उसके दिमाग में आएगा कि ये है क्या, इसके बारे में थोड़ा।
देखिए, इसमें क्या है कि जैसे हम मक्का की बुआई करते हैं तो आसपास में देख रहे देख रहे हो कि यहाँ पे पेड़ लगे हुए हैं और पक्षी उड़ रहे हैं।
जी। जी।
तो जैसे ही हम बुआई करते हैं तो पक्षी मिट्टी से दाना निकाल लेता है, तो दिकान दाने को निकाल के खा जाता है।
अच्छा।
तो एक ये एक रिबन होता है, इसको हम बर्ड स्केरिंग रिबन कहते हैं कि ताकि इससे पक्षी डरता है। तो इसको हम बीच बीच में कुछ पोल लगा के इसकी पट्टी को लगा देते हैं और ये पट्टी जो है एक तरह से, एक तरफ से सफ़ेद रंग का है, सिल्वर कलर का, दूसरी तरफ से लाल कलर का है। तो हवा से ये वाइब्रेट होता रहता है, इसमें एक तरह की आवाज़ भी आती है और ये चमक पैदा करता है। तो जब पक्षी फील्ड के अंदर, खेत के अंदर आता है तो उससे डरता है, उसको लगता है कहीं किस तरह के ये जाल नहीं लगा, तो उससे वो भागता है। तो इस तरह के इसलिए हमने ये लगाया हुआ है ताकि यहाँ पक्षी आके दानों को, बीज को नुकसान ना पहुँचाएँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। हमारे बीच मक्का अनुसंधान केंद्र के वरिष्ठ इंजीनियर जो दिल्ली से आए हुए हैं, वैज्ञानिक, हम इनसे जानेंगे कुछ प्रश्न। सर, मेनली हमारा बेगूसराय जिला जो है, यहाँ पर तीन, सर जैसे बताए कि तीन फसल मक्के की होती है, यूँ कहें कि सालों भर मक्के की खेती हमारे बेगूसराय में होती रहती है, लेकिन अभी भी जागरूकता के अभाव में किसान लोग कौन से बीज को कब लगाया जाए ये नहीं जान रहे हैं। तो आप लोगों के स्तर से उन लोगों के प्रशिक्षण के लिए कोई व्यवस्था यहाँ होती है?
हाँ जी, जैसे हमारा प्रमुख वैज्ञानिक एस पी सिंह सर ने बता रहे थे, इस क्षेत्र में हम ये रेगुलर इंटरवल में ट्रेनिंग अरेंज करते हैं।
जी। जी।
उसके लिए किसानों को हम इनवाइट करते हैं। किसानों को हमने इनवाइट करके एंड जो बहुत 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 सारे स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज है, कृषि विज्ञान केंद्र है and also state agriculture department का ऑफिसर्स हैं, उनको हम कम्युनिकेट करते हैं। आप ऐसे एक प्रगतिशील किसानों को एक एक डिफरेंट डिफरेंट गांव से और लेके आ जाइए, सो that पूरे बिहार को वो रिप्रेजेंट करें।
जी।
अगर मान लीजिए एक गांव से अगर एक किसान आ जाता है तो उनके द्वारा हम दस पचास किसानों के किसानों को प्रशि मतलब उनको वो मैसेज हम पहुंचा सकें।
कई किसान वहाँ पर सीख सकते हैं। जी।
एंड सबसे इम्पॉर्टेंट है इस क्षेत्र का बहुत एक बड़ा योगदान मैं ये कहना चाहता हूँ, आपने सुना ही होगा दो तीन साल एंड 2002 के बाद और 2007 और 12 के बीच में जब इधर सर्दी के मौसम में जब मक्का उगाया था उसमें पोलन सीड सेटिंग नहीं हुआ था, दाने नहीं आए थे एंड एक बड़ा इशू बन गया था।
जी, दाने नहीं आए थे। जी।
एंड गवर्नमेंट को भी उन्होंने शायद रिप्रेजेंट किया था। यही एस पी सिंह सर उस कमेटी का एक मेंबर भी थे।
जी।
एंड उन्होंने उससे पहले डॉक्टर साईदास एक हमारा डायरेक्टर था 2006 में, उन्होंने बिहार गवर्नमेंट को एक एडवाइजरी दिया था, आप अक्टूबर महीने में सोइंग मत करिए, अगर सर्दी के मौसम अगर मक्का लगाना है तो जनरली इधर क्या करते हैं लो, लो किसानों ने जैसे खेत खाली हो जाता है तुरंत वो उपजाऊ कर देते, लगा देते हैं।
जी। लगा देते।
उसको अवॉइड करना है, क्योंकि जैसे देख लीजिए जब आप टेम्परेचर, मैंने एक्चुअली 20 साल का कुछ टेम्परेचर एनालिसिस किया हूँ, इसका temperature Begusarai and in and around Begusarai का जो इलाके हैं वो उसका टेम्परेचर जो है वो घट जाता है दिसंबर का एंड में और जनवरी का पंद्रह बीच में, इतना ज़्यादा घट जाता है, वो दस से नीचे चला जाता है।
जी।
जब टेम्परेचर दस से नीचे चला जाता है उसमें पोलन का जो है ना वो स्टरिलिटी हो जाता है, वो स्टरिलिटी हो जाता है तो उसमें बीज नहीं बनता है।
मेन मेन कारण ये है।
मेन कारण ये है। इसलिए अगर मान लीजिए अगर आप नवंबर फर्स्ट वीक में, नवंबर फर्स्ट वीक से पंद्रह के बीच में अगर आप लगाएंगे तो वो सर्दी का मौसम वो एस्केप हो जाएगा, फ्लावरिंग जो है फरवरी फर्स्ट वीक या जनवरी एंड में आ जाएगा उसमें।
हम्म। यूँ कहा जाए कि हमारे यहाँ वसंत का आगमन तब तक थोड़ा थोड़ा हो जाता है।
हाँ, उस टाइम अगर फ्लावरिंग आ गया तो उसमें सीड सेटिंग में कोई दिक्कत नहीं आता है।
जी।
एंड हमारा एक से, अ, हमारा I M R से एक हैदराबाद में एक सेंटर है, उसमें से एक D H M one one seven है, सर भी एक अ, साक्षी है उसके लिए।
हम्म।
उस दिन जिस साल इसमें अ, सीड का सीड सेटिंग नहीं हुआ था, बीज में समस्या आई थी, उधर से आ रहे थे हम, रास्ते में आ रहे थे, एक किसान के पास हम चले गए देखने के लिए, हमारे साथ हमारा डायरेक्टर साहब भी थे।
बीज बीज में समस्या आई थी तो उसमें उसमें नहीं आई थी,
एंड जो पायनियर का हाइब्रिड था, मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, मगर फिर भी एक पायनियर का हाइब्रिड था, उसमें बिल्कुल कोई सीड सेटिंग नहीं था।
जी।
अगर सेटिंग हुआ तो भी इक्का दुक्का इक्का दुक्का था। बगल में उसी फील्ड के बगल में हमारा D H M one one seven का हाइब्रिड था। एंड किसानों को हमने देख लिया, ये हमारा D H M one one seven है, गवर्नमेंट का है, एंड ये है प्राइवेट का है। हमारा गवर्नमेंट के जो D H M one one seven उसमें बिल्कुल कोई सीड सेटिंग नहीं था, इसीलिए गवर्नमेंट में सीड सेटिंग बहुत बढ़िया था।
गवर्नमेंट में अच्छा था।
इसीलिए हम अभी जो सर कह रहे थे, इस अनुसंधान के थ्रू हमारे इसमें ऐसे प्रजाति उनको डेवलप करते हैं जो सर्दी का मौसम कोल्ड भी टॉलरेट करे, हीट भी टॉलरेट करे, ऐसा कुछ प्रजाति है हमारे पास। और बताइए।
तो यहाँ के लिए जो अभी आप पूछ रहे थे कि यहाँ का बुआई का सही समय क्या है, तो बिहार प्रदेश के लिए जो हम लोगों ने रिसर्च कर अनुसंधान करके पता किया है, उसमें नवंबर माह के प्रथम सप्ताह से, हाँ, प्रथम सप्ताह से लेकर बीस नवंबर तक आप बुआई करें तो उसमें सर्दी से होने वाली हानि का नुकसान बहुत कम रहता है।
जी। लाइट लाइट।
और सर्दी का जो नुकसान होता है वो ज़्यादातर सिर्फ जो अक्टूबर में हमारे किसान भाई लगा देते हैं उसमें ही ज़्यादा आता है, जो अभी डॉक्टर चिकप्पा साहब ने बताया। क्योंकि होता है कि जब हमारा पौधा पुष्पन अवस्था पे आता है तो अक्टूबर की लगाई फसल हमारी जनवरी में पुष्पन अवस्था पे आती है, और जनवरी में आप जानते हैं कि बहुत ही कम तापमान होता है, और मक्का के पौधे के लिए दस सेंटीग्रेड से नीचे का तापमान अच्छा नहीं माना जाता, और जब पाँच सेंटीग्रेड से और भी नीचे तापमान नीचे चला जाता है तो पौधे को नुकसान होने लगता है, पौधों में विकास रुक जाता है, और जो पोलन बनने की क्रिया है, परागकण बनने की क्रिया है, वो बंद हो जाती है, जिससे परागकण ना होने के कारण हमारे भुट्टे में दाना नहीं पड़ पाता है। तो रबी मौसम में बिहार के किसानों के लिए मैं यही सिफारिश करूंगा कि सभी किसान भाई मक्का को लगाने में जल्दी ना करें, क्योंकि किसान भाई सोचते हैं कि जो पिछला नमी ज़मीन में बचा हुआ है उसको हम उपयोग कर लें और जल्दी से जल्दी बुआई कर दें। लेकिन अगर सर्दी के नुकसान से बचना है तो ये ध्यान रखें कि बुआई मक्का की हमेशा नवंबर से पाँच नवंबर से लेके बीस नवंबर के बीच में ही करें। बीस नवंबर से भी लेट करेंगे तो थोड़ा उसमें उपज में कम होने की संभावना रहती है, क्योंकि सर्दी ज़्यादा होती है, अंकुरण कम होने की संभावना रहती है।
बहुत अच्छा लगा सर। ये जान मेन जानकारी हमारे बेगूसराय वासियों को ये नहीं रहती है कि हम अक्टूबर प्लांट की खेती कब करें। लोग जाने अक्टूबर प्लांट में करना है तो अक्टूबर में ही जाकर कर देते हैं। जहाँ पर आप दोनों आदमी ने बताया कि पौधे में बीज सही समय पर नहीं आता है अधिक ठंड पड़ने के कारण। हमारे साथ मक्का अनुसंधान केंद्र के एक और वैज्ञानिक हैं, हम सर से जानेंगे कुछ विशेष बातें। सर, हम देख रहे हैं कि आप लोग जो यहाँ बीज उत्पादन के लिए पौधे लगाए हुए हैं, इसकी दूरी बहुत कम है। हम लोग जब ग्रामीण क्षेत्रों में एक किसान के रूप में लगाते हैं तो कम से कम कहते हैं कि एक पौधे से दो दूसरे पौधे की दूरी 10 से 12 इंच होनी चाहिए, और यहाँ हम देख रहे हैं मुश्किल से 5 से 6 इंच है। इसके बारे में
इसके लिए सर ये जो हमारा है ये मेनली एक्सपेरिमेंट के लिए है, ट्रायल लगे हुए हैं।
जी।
तो ट्रायल में क्या होता है कि पॉपुलेशन मेंटेन होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
अगर पॉपुलेशन पूरी, हम एक रो में तीन मीटर की रो में बीस प्लांट रखते हैं, तो बीस प्लांट रखने के लिए हम उसमें कम से कम तीस प्लांट लगाते हैं या चालीस सीड लगाते हैं, डबल डालते हैं, जिससे पॉपुलेशन मेंटेन रहे।
जी। जी।
बाद में क्या होता है कि अभी ये थोड़ा बड़ा होगा तो हम थिनिंग कर देंगे, जिससे यह है कि एक प्लांट में हमारे बीस ही प्लांट, एक रो में हमारे बीस ही प्लांट रहे।
अच्छा, ये
हाँ जी, और हम भी वही डिस्टेंस रखते हैं, बीस सेंटीमीटर की रखते हैं प्लांट प्लांट टू प्लांट।
तो आप लोग भी उसको रखते हैं।
हाँ जी,
अच्छा अच्छा सर, एक चीज़ और, हमारे बेगूसराय के ही नहीं, अगर जो भी हमारे दर्शक सुन रहे हैं, क्योंकि हमारे दर्शक तो पूरे बिहार से हैं, यूपी से भी हैं, उनको ये लगे कि कुसमावत अनु मक्का अनुसंधान केंद्र में जाकर वहाँ के जो वैज्ञानिक हैं, वहाँ के जो पदाधिकारी हैं, उन लोगों से हम थोड़ा प्रैक्टिकली ज्ञान लें, तो उसके लिए क्या सुविधा है सर?
हाँ जी। ये सुविधा ये है, जैसे सर ने भी बताया है, हमारे प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर एस बी सिंह ने, कि हम समय समय पर प्रशिक्षण देते रहते हैं।
जी।
और प्रशिक्षण जैसे एक तो आप यहाँ पे बिहार में जो ज़्यादातर लोग लगाते हैं वो दाने के लिए मक्का लगाते हैं, लेकिन विशेष प्रकार के भी मक्का होते हैं, जैसे मीठी मक्का है, एक बेबी कॉर्न होता है जिसे छोटा भुट्टा बोलते हैं, वो सब्जी के लिए यूज होता है।
जी
आजकल आप पिज्ज़ा में देख लो, किसी में देख लो, तो बेबी कॉर्न का भी बहुत यूज है।
बहुत अधिक।
और मीठी मक्का भी आपके इधर तो ये इतना नहीं है, पंजाब में आप देखोगे सरसों का साग बनता है, उसमें भी मीठी मक्का वो डालते हैं।
जी जी,
तो ये मीठी मक्का और बेबी कॉर्न भी, इसका सबका प्रशिक्षण आपको टाइम टाइम पे यहाँ मिलता रहता है।
ये सुविधा यहाँ पर है।
हाँ जी।
हाँ, मैं थोड़ा सा इसमें थोड़ा ऐड कर
हमारे चीफ इंजीनियर वैज्ञानिक जो हैं, ये कुछ शब्द आप लोगों के लिए रखना चाहते हैं।
हाँ, मैं थोड़ा सा अपने सभी किसान भाइयों को ये बता दूं कि मक्का अनुसंधान केंद्र द्वारा सभी किसान भाइयों को समय समय प्रशिक्षण तो किए ही जाते हैं, अगर कोई भी किसान भाई ये चाहता है कि हमें कुछ प्रशिक्षण चाहिए या जानकारी चाहिए तो हमें वो इसके बारे में या तो फ़ोन कर ले या हमारे केंद्र पर आके बताएं। और मैं तो सभी किसान भाई से ये भी कहता हूँ कि अगर 10-20 किसान भाई ऐसे एक एक क्षेत्र में इकट्ठे हो जाते हैं कि वो कहें कि हमारा एक ये ग्रुप है और हम प्रशिक्षण चाहते हैं, तो हम उनको प्रशिक्षण वहाँ दे सकते हैं। उनको यहाँ आने की आवश्यकता भी नहीं, हमें बताएं, हम मैं खुद वहाँ पे जा सकता हूँ, उनको बता सकता हूँ कि आप ठीक है 20-25 लोग आप इकट्ठे होइए और किस तरह का मक्का से संबंधित प्रशिक्षण लेना चाहते हैं, तो हम उनको प्रशिक्षण वहाँ भी उपलब्ध करा सकते हैं।
वहाँ तक वहाँ जा कर के बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपके बहुमूल्य समय को हमने लिया। हमारे Kv studio परिवार को, हमारे Kv studio के द्वारा तमाम कृषक बंधुओं को आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए हम अपने Kv studio परिवार की ओर से आप तमाम लोगों का हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं।